नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो जियो एयर फाइबर आपके यहाँ पे लगा हुआ है और आप रिलोकेशन रिक्वेस्ट डाल रहे हैं तो वो बार बार कैंसिल हो रहा है, इंजीनियर की तरफ से बार बार कैंसिल कर दिया जा रहा है। इसका रीज़न क्या है, मेन रीज़न क्या है, किस लिए कैंसिल हो रहा है, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और स्टेप टू स्टेप गाइड करूँगा कि किस तरीके से आपको रिलोकेशन रेस करनी है ताकि आपकी रिलोकेशन हो जाए, आपके यहाँ पे जो Jiofibre है वो दूसरी जगह पे लग जाए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, माई जियो ऐप में रिलोकेशन Jiofibre वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो दोस्तों लोग गलती करते हैं वो करते हैं use my current location, but मैं ऐड मैन्युअली लोकेशन को क्लिक करूँगा क्योंकि यूज़ अगर वो पहले वाला अगर आप लोकेशन डालते हैं, जिस लोकेशन पे आप हो वहाँ करंट लोकेशन अगर ये उठाता है तो वहाँ पे दोस्तों कहीं ना कहीं ये शो करता है कि यहाँ फाइबर नहीं है या उल्टा मतलब जो एड्रेस है वो आगे पीछे उठा लेता है, जो बिल्डिंग आईडी है वो आप सही से सिलेक्ट नहीं कर पाते। तो ऐड मैन्युअली पे क्लिक कीजिए, उसके बाद आप प्रोसेस कीजिए। तो ऐड मैनुअली पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको डालना है दोस्तों पिन कोड। पिन कोड डालने के बाद बिल्डिंग का नाम, जिस एरिए का नाम है, बिल्डिंग का नाम मतलब वो एरिए का नाम, उसके बाद उस एरिए के नाम पे आप क्लिक कर लीजिए। इसमें लिखा है 226 वेरा इंक्लेव, 15 नंबर भी है। तो जो कैटेगरी है 100 नंबर की, 10 नंबर की जो चल रही है उसमें सेलेक्ट कर सकते हैं आप। अब देख रहे हैं ऊपर आप स्क्रीन पे कि 226 जो लिखा हुआ है, एक मिनट दोस्तों दोबारा से मैं बैक हो गया था। 226 पे मैं दोबारा से क्लिक करूँगा। 226 पे क्लिक करने के बाद ये जो साथ वाली बिल्डिंग है इसका मैं हाउस नंबर देखो चेक करूँगा मैं दोस्तों, तो इसमें उसका हाउस नंबर लिखा हुआ आएगा। अब मैंने उधर वाला किया तो 231 हो गया, उसके साथ वाला करूँगा तो 230 हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने जो बिल्डिंग आईडी को है वो मकान के हिसाब से, मकान नंबर के हिसाब से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर मकान नंबर वहाँ पे शो नहीं हो रहा है आपको, वहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कि एड्रेस ही नहीं है, सिर्फ एरिया का नाम लिखा हुआ आ रहा है, तो आप उस लोकेशन के अकॉर्डिंग आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे एक फाइबर शेड है तो क्या उसके आगे घर है आपका, पीछे है, या आप ये भी कर सकते हैं कि आपके सामने वाले पे अगर मकान नंबर शो हो रहा है तो ठीक उसके सामने कौन सी बिल्डिंग है मेरी, या गली के शुरुआत में कौन सी बिल्डिंग है। तो वो मैप के अकॉर्डिंग ना आपको ये फाइंड करनी पड़ेगी कि आपकी बिल्डिंग कौन सी है, अगर यहाँ पे आपका एड्रेस इस तरीके से अगर आपको शो नहीं हो रहा है। तो मैं दिखा दे रहा हूँ कि ये जैसे यहाँ पे इस लाइन में तो एड्रेस शो हो रहा है, बट सामने वाले बिल्डिंग में आपको एड्रेस शो नहीं हो रहा है, इसमें नल लिखा हुआ आ रहा है वेरा इंक्लिप, तो इसमें एड्रेस नहीं है। तो इस तरीके से ना आप सामने वाले से कंपेयर कर सकते हैं कि हाँ उनका 226 है तो उसके सामने मेरा है, तो मेरी बिल्डिंग कौन सी होगी। या तो जो ये नियर बाई चीज़ें लिखी रहती हैं, जो बैंकिंग है, दी बैंकिंग, फाइबर शेड, नेरा हर्बल्स, तो इस तरीके से ना आप लोकेशन को फाइंड करके अपनी राइट बिल्डिंग को सिलेक्ट करके आप जियो Jiofibre कनेक्शन को रिलोकेशन में आप रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। अगर आपने गलत बिल्डिंग आईडी सेलेक्ट किया और इंजीनियर आएँगे तो वो चेक करेंगे तो एड्रेस नॉट वैलिडेशन में क्या वो कैंसिलेशन कर देंगे। आप यहाँ पे एक सैटेलाइट मैप के थ्रू भी देख सकते हैं जिसमें आपको बिल्डिंगें दिखती हैं। तो यहाँ पे वो इस पर साइड में एक ऑप्शन आता है, उस पर क्लिक करके भी देख सकते हैं कि आपके पार्क के सामने है किधर। इस तरीके से ना बहुत सारे ऑप्शन दे रखे कंपनी ने जो आप अपनी बिल्डिंग को सही तरीके से सिलेक्ट कर सकें ताकि आपकी कैंसिलेशन ना हो। जियो जियो इंस्टॉलेशन जो जियो रिलोकेशन डाल रहे हैं आप, वो कैंसिलेशन ना हो। आप आज सही से बस बिल्डिंग सेलेक्ट कीजिए, वही सबसे बड़ा पॉइंट है कैंसिलेशन का। अगर आपने बिल्डिंग सही सेलेक्ट किया है तो आपका कैंसिलेशन बिल्कुल भी नहीं होगा, आपका प्रोसेस आगे होगा, आपके टेक्नीशियन आएंगे और रिलोकेशन को कंप्लीट करेंगे। अगर आपका सब कुछ सही है तो अब मैं आपको दोस्तों एक बहुत बड़ा पॉइंट बताने वाला हूँ कि ये जो सारे प्रोसेस कर रहे हैं, अगर आपको लग रहा है कि आपने बिल्कुल सही किया है तो उसका हर एक चीज़ का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेने के बाद अगर आपको फिर भी वो रिलोकेशन राइज करने के बाद कैंसिलेशन होता है, तो कैंसिलेशन अगर फिर भी हो रहा है आपका, तो आप उस पर Jio fibre at the jiofibercare at the rate पे आप मेल कर सकते हैं। मैं Mail id आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर मेल कर सकते हैं सारे स्क्रीनशॉट के साथ कि मैंने इस तरीके से ये बिल्डिंगें उठाई थी और उसके बाद भी कैंसिलेशन हो रहा है मैं रिलोकेशन रिक्वेस्ट, तो उस पर एक्शन जरूर लिया जाएगा दोस्तों। और दोबारा से रेज कर दीजिएगा और उसमें रिक्वेस्ट नंबर मेल में अटैच कर दीजिएगा कि ये दूसरा रिक्वेस्ट नंबर है, सेकंड टाइप ऑफ। और उसके बाद बहुत सारी चीज़ें जो भी आप अपने मन से लिख सकते हैं वो लिख के मेल कर दीजिएगा, आपका रिक्वेस्ट जो है वो दोबारा कैंसिल नहीं होगा। तो इस तरीके से आप Jiofibre के रिलोकेशन की रिक्वेस्ट रेज कर सकते हैं। दोस्तों सबसे बड़ा पॉइंट वो है, मेजर केस होते हैं जो बिल्डिंग आईडी सही होने के बाद भी इंजीनियर कैंसिल कर देते हैं, बट ऐसा कुछ होता नहीं है ज़्यादातर। तो आप यहाँ पे लैंडमार्क भी ज़रूर डालें। लैंडमार्क डालना ज़रूरी है कि आपका ये फ्लैट नंबर है, इसके सामने मेरा लैंडमार्क ये है, तो ये भी डालना ज़रूरी है, ये भी डाल दीजिए आप, ताकि आपके रिलोकेशन प्रोसेस जो है वो और अच्छी तरीके से आगे बढ़ सके। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और आपको मैं बताना चाहूँगा कि रिलोकेशन रिक्वेस्ट डालने से पहले आप ये चीज़ों का, बिल्डिंगों का बहुत ध्यान रखिए कि आपकी बिल्डिंग कौन सी है, उसके बाद ही आप रिलोकेशन रेज कीजिए। अगर आप अड़ोसी पड़ोसी अगल बगल का उठा के अगर आप रिलोकेशन रेज करेंगे तो वो कैंसिलेशन हो जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद ये ओटीपी आता है, उसके बाद बस नॉर्मल स्टेप है जो आपने पहले किया होगा। तो मैं इस वीडियो को लंबा नहीं करना चाहूँगा, इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे और ये ओटीपी के बाद जो भी प्रोसेस है आप लोगों को पहले से ही पता होगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही। अब कमेंट करके बताइए कि आपको कहाँ प्रॉब्लम आ रही है और मैं उसका सोल्यूशन आपको कमेंट में करके दूंगा वापस रिप्लाई में। नमस्कार।